नमस्कार आप देख रहे हैं मरुधर बुलेटिन और मैं हूँ आपके साथ श्विनी सुरूही देश्वर में बढ़ते कोरोना संक्रमेंट से अब तीसरी लहर का संकट बन गया है बीते 24 घंटे में 37,000 से ज्यादा केस सामने आये हैं और इस दोरान 100 से ज्यादा कोरोना मरीजों की मृत्यू हो गई है महीं ओमिक्रोन का कहर भी लगातार बरप रहा है पिछले 24 घंटे में 192 नए केस ओमिक्रोन के सामने आये हैं इसके साथ ही अब देश में कोविड के नए वेरियाइंट ओमिक्रोन के मामले बढ़कर 1892 हो गए हैं महीं बतादे कि भाजपा सांसद और एक्टर सिंगर मनोज तिवारी भी कोविड संक्रमित पाए गए हैं उन्होंने ट्वीट कर ये जौनकारी देते हुए लिखा कि मैं परसो रात से ही हलके बुखार और जुकाम से अस्वस्त महसूस कर रहा था जिसके कारण कल उत्राखंड प्रचार में भी नहीं जा पाया था उन्होंने कहा कि मैं आज टेस्ट में पोजिटिव आया हूँ और मैंने सतर्पता बरतते हुए अपने आपको कल ही आईसोलेट कर लिया है महीं बताते कि दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विंद केजरिवाल भी कोरोना पोजिटिव आ गये हैं मैं कोरोना संक्रमित पाया गया हूँ मुझमें इसके हलके लक्षन है मैंने खुद को घर में आईसोलेट कर लिया है जो लोग पिछले कुछ दिनों में मेरे संपर्क में आये हैं कृपया खुद को आईसोलेट करें और अपना टेस्ट कर वाए मैं बतादे कि राजगार ने दिल्ली में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए दिल्ली आपदा प्रवंधन प्राधीकरण यानि डीडीमे आज होने वाली अपनी बैठक में अधिक प्रतिबंधों पर विचार कर सकता है ताकि संक्रमन के प्रसार पर काबू पाया ज बतादे कि डीडीमे ने 29 दिसंबर को अपनी पिछली बैठक में तै किया था कि दिल्ली में यैलो अलर्ट के तहत लगाए गए प्रतिबंध जारी रहेंगे क्योंकि एस्पताल में भरती होने वाले मरीजों की संख्या कम थी इस तरह की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए मरुधर बुलेटिन नमस्कार